हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे अगर आप नए विबस है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाए ताकि ऐसे ही इंट्रस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहे नहीं तो आप वीडियो देखते की रहूंगी पर आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है चलिए शुरू करते हैं एक बार की बात है एक व्यस्त शहर में एक युवा जोड़ा रहता था जो एक दूसरे से बहुत प्यार करता था उनका नाम था सारा और वे अवे भाज्य थे हमेशा एक दूसरे का हाथ ठामे रहते थे और साथ मिलकर एक सुंदर भविश्य के सपने देखते थे लेकिन जैसा की जीवन में अक्सर होता है इसने उनके सामने अप्रत्याशित चुनोतियां खड़ी कर दी एक दिन उनके व्यस्त जीवन की अराजक तके बीच गलत फेहमियां घर कर गई और वहसे अकसर होने लगी अपने प्यार के बावजूद वे खुद को अलग होते हुए पाते थे जैसे समुद्र में खोए हुए दो जहाज एक शम एक खास तोर पर गर्मा गरम वहस के बाद सारा और माइकल ने अलग होने का दिल तो हुए थे आने वाले दिनों में सारा ने खुद को अदासी में जूबा हुआ पाया उसकी दुनिया का हर कोना माइकल की यादों से गूंचता हुआ लग रहा था और उनके ब्रेक अप का दर्द उसकी आत्मा पर भारी पढ़ रहा था वो खोई हुई महसूस कर रही थी जैस से उसका कोई हिस्सा गायब हो गया हो और उसके बिना भविश्य अंधकार में लग रहा था लेकिन अपने भीतर सारा ने लची लिपन की एक जिलम लहट पाय आशा की एक छोटी सी चिंगारी जो बुझने से इंकार करती थी उसने महसूस किया कि दिल तूथने का दर्द व नए द्रिर संकल्प के साथ सारा ने आत्मा खोज की यात्रा शुरू की उसने अपने जुनून में अपना दिल लगा दिया उन चीजों को फिर से खोजा जो उसे खुशी और संतुष्टी देती थी उसने दोस्तों और परिवार के साथ समय बिताया जिन्होंने उसका मनोब बढ़ाया और उसे उसकी कीमत याद दिलाई धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से सारा ठीक होने लगी उसके दिल का दर्ब रातों रात गायब नहीं हुआ लेकिन हर गुजरते दिन के साथ ये कम होता गया उसे इस ग्यान में सांत्वना मिली की अंतक्सर धेस में नई शुरुआत होती है महीने सालों में बदल गए और सारा अपनी निराशा की गहराय से पहले से कहीं ज्यादा मजबूत होकर उभरी उसने महसूस किया की ब्रेक अप भले ही दर्बनाक था ने उसे प्यार लची लिपन और मानविय भावना की शक्ती के बारे में मूल्यवान स अबक सिखाये थे और जब वह खड़ी थी अपने सामने फैली संभावनाओं के क्षितिच को देख रही थी तो सारा को पता था कि वह जय है उसने दिल तूतने के तूफान को जहला और विजजई होकर उभरी भविश्य में जो कुछ भी होगा उसे खुले हाथों से स्वीक करने के लिए तैयार तो मेरे प्यारे दोस्तों जब भी जीवन आपको मुश्किल में डाले तो सारा की कहानी याद रखें जानले की सबसे अंधेरे समय में भी प्रकाश की तलाश होती है और हमेशा याद रखें आप जितना सोचते हैं उससे कहीं ज्यादा मजबूत हैं औ अपनी यात्रा जारी रखी उसे संदेह और भय के क्षणों का सामना करना पड़ा ऐसे दिन भी आये जब माईकल की यादे उसे फिर से उदासी के रसातल में ले जाने की धमकी देती थी लेकिन हर बार जब वो खुद को लड़ खडाता हुआ महसूस करती तो वो आगे बढ अग्यता से भर दिया उसने जीवन की सरल खुशियों को संजोना सीखा अपनी त्वचा पर सूरज की गर्मी सुबह पक्षियों के मधूर संगीत की मधूर धून किसी प्रियजन का सुकून देने वाला आलिगन इन सब के माध्यम से सारां को एहसास हुआ की असली उप्चा भीतर से आता है वो आत्मी रीक्षन के मार्ग पर चल पड़ी अपने डर और असुरक्षाओं का साहस और करुना के साथ सामना किया उसने खुद को पिछली गलतियों के लिए माफ कर दिया और अपनी खामियों को उस हिस्से के रूप में स्वीकार कर लिया जिसने उसे खु आत्म खोज की घुमाबदार सडक पर आगे बढ़ी साराव को उद्देश की एक नई भाबना मिली दूसरों की मदद करने जरूरत मंदों की बात सुनने और अपने संधर्षों का सामना कर रहे लोगों को प्रोटसाहन देने में उसे संतुष्टी मिली दयालुता के हर कार् दिल हलका हो रहा है उसकी आत्मा उजवल हो रही है उसने महसूस किया कि प्यार सिर्फ रोमेंटिक रिष्टों के बारे में नहीं है ये जुडाव करुना और सहानुभूती के बारे में है और दुनिया के साथ अपने प्यार को साजह करने में उसे अपनेपन का एहसास जिसने उसकी आत्मा को खुशी से भर दिया साल बीत गए और सारा के घाव ठीक होकर निशान बन गए जो उसकी आत्मा की ताकत और उसके दिल की लचिलापन का प्रमान है उसने कृतग्यता के साथ अपनी यात्रा को देखा ये जानते हुए कि हर परीक्षन और क्लेश ने वो व्यक्ति बनाया है जो वो बनना चाहती थी और जब वो अपने जीवन के एक नए अध्याई की दहलीज पर खड़ी थी तो सारा मुस्कुराई ये जानते हुए कि वो अपने अतीत के दर्ध से परिभाशित नहीं थी वो ही कुद्धर जीवी एक योध्धा अपने रास जानने की साहस लचीलापन और प्यार की एक बूंद के साथ आप सबसे अंधकार में दिनों को भी पार कर सकते हैं और हमेशा याद रखें आप कभी अकेले नहीं हैं क्योंकि प्यार आपको घेरे रहता है तूपानों से गुजरते हुए आपको प्रकाश की ओर ले जाता है जैसे जैसे सारा की यात्रा आगे बढ़ी उसने पाया की वह नए अवसरों को अपना रही है और नई चुनोतियों का सामना कर रही है हर दिन अपने साथ काई तरह की परीक्षाइं और जीत लेकर आया लेकिन इन सब के बावजूद वह प्यार और उद्देश से भरी जिने के अपने द्रिर संकल्ग पर अडिग रही उसने नए रोमांच की शुरुवात की, खुद को अपने कमफर्ट जोन से बाहर निकाला और अनजान को खुले हाथों से गले लगाया उसने छिपी हुई प्रतिभाओं और जुनून की खोज की, जिसके बारे में उसे कभी पता नहीं था कि बहुँ खुद में है, आत्मा खोज और आत्मा अभिव्यक्ति के आनंद में दूबी लेकिन खुशी और उत्साह के बीच संदेह और अनिश्चित्ता के क्षण भी थे सारा ने रास्ते में कई बार असफलताओं और निराशाओं का सामना किया, ऐसे क्षण जब ऐसा लगा कि दुनिया का भार उसके कंदों पर आ गया है फिर भी अन्धेरे के उन क्षणों में सारा ने हार मानने से इंकार कर दिया उसने अपने अतीत के सबक से ताकत हासल की, खुद को अपने दिल में छिपी लचिलापन की याद दिलाई उसने उन लोगों से संपर्क किया जो उससे प्यार करते थे, जब उसकी खुद की ताकत कमजूर पढ़ गई तो उसने उनके समर्थन और प्रोथसाहन पर भरोसा किया और जैसे जैसे उसने जीवन के तूफानों को शालीनता और लची लिपन के साथ झेला, सारा ने खुद को ऐसे तरीकों से विक्सित होते पाया, जिसके बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं था उसने कमजोरियों को गले लगाना सीखा, अनिश चित्ता की असुविधा को सहना सीखा, ये जानते हुए कि विकास अक्सर प्रतिकोंता के बीजों से ही पनपता है हर गुजरते दिन के साथ, सारा की रोशनी और भी चमकिली होती गई, दूसरों के लिए रास्ता रोशन करती गई, जो अपना रास्ता खुजने के लिए संघर्ष कर रहे थे वो आशा और प्रेरना की किरन बन गई, सबसे बड़ी चुनोतियों से भी उपर उठने की मानविया भावना की शक्ती का एक प्रमान और जब उसने अपनी यात्रा पर पीछे मुल कर देखा, उतार चड़ाव, उतार चड़ाव, सारा ने महसूस किया कि हर अनुभव ने उसे इस पल तक पहुँचाया है, जीवन की इस खुबसूरत टेपेस्ट्री को, जिसे उसने अपने हाथों से बुना है तो, मेरे प्यारे दोस्तों, सारा की कहानी से हिम्मत पाएं जानने की रात चाहे कितनी भी अंधेरी क्यूं न लगे, शितिच पर हमेशा आशा की एक किरन होती है और याद रखें, आप जितना जानते हैं, उससे कहीं ज्यादा मजबूत हैं जितना आप मानते हैं, उससे कहीं ज्यादा बहादूर हैं और अपने सबसे बड़े सपनों से भी परे महानता हासिल करने में सक्षम है इस भावनात्मक यात्रा में हमारे साथ जुडने के लिए धन्यवाद अगर सारा की कहानी आपको पसंद आई है तो लाइक बटन दबाना न भूली और अधिक प्रेरक सामगरी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने विचार साजह करते हुए नीचे एक कॉमेंट छोड़ें और याद रखें साजह करना देखभाल करना है इसलिए इस वीडियो को किसी ऐसे व्यक्ती के साथ साजह करना सुनिश्चित करें जिसे आज थोड़े अतिरिक्त प्यार और प्रोथसाहन की आवश्यक्ता हो सकती है अगली बार तक जहां भी जाएं अपना प्रकाश चमकाते रहें और प्यार फैलाते रहें अपना ख्याल रखें और हम आपको अगले वीडियो में देखेंगे